Hello everyone, welcome to my channel Simple Easy Learning and I am Rashmi. Today's video topic is English articles, जिसमें कि हम लोग कुछ ऐसे Worksheet सॉल्व करेंगे जो कि हमारी बेस्ड होगी ए और एन, जो कि हमारी पहली Worksheet होगी, और हम लोग जो दूसरी Worksheet सॉल्व करेंगे वो होगी हमारी बेस्ड A An The पर, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी बच्चों को हमारी Articles को समझने में कि हाँ हमारी A An और द कहाँ यूज होती है। Worksheet सॉल्व करने से पहले हम लोग जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं कि हम लोग use of A An The कहाँ यूज करते हैं। A use with noun word which is singular और one in count and the word start और begin with consonant letters. Example a boy, a cat, a tree etcetera. Means कि हमारी ए की यूज तब होती है जब हमारा वर्ड जो है वो नाउन हो और वो हमारी सिंगुलर हो। सिंगुलर मीन्स जो हमारी काउंट में वन हो और हमारा जो वो वर्ड है वो बिगिन होता हो कॉन्सोनेंट लेटर्स से, जैसे कि बी, सी, टी, ये हमारे क्या है consonant letters. An use before noun words start और begin with vowel letters that is A, E, I, O, U and are singular noun. Example an orange, an igloo, an apple etcetera. मतलब हमारी एन की यूज तब होगी जब हमारा वो वर्ड जो है वो नाउन होगा और अगेन हमारी सिंगुलर नाउन होगी, यानी कि काउंट में वन होगी, और हमारा जो वो वर्ड है वो हमारे वॉवेल लेटर से स्टार्ट होता हो, जो कि हमारा है ए, ई, आई, ओ, यू। जैसे कि एन ऑरेंज, ओ क्या है हमारा वॉवेल, एन इग्लू, आई क्या है हमारी वॉवेल, एन एप्पल, ए क्या है हमारी वॉवेल। तो फिर हम लोग एन का यूज हमारी जो वॉवेल लेटर्स है उससे स्टार्टिंग होने वाले सिंगुलर नाउन के आगे यूज करते हैं। The use before all nouns that is singular noun और प्लूरल नाउन और uncountable noun but with to describe specific object और unique object. Example the moon, the Taj Mahal, the Himalaya etcetera. The का यूज उस वर्ड के पहले करते हैं जो कि हमारे हर एक नाउन हो, जो कि हमारा सिंगुलर नाउन हो या फिर प्लूरल नाउन या फिर अनकाउंटेबल नाउन, मगर वो हमारे डिस्क्राइब करता हो उस ऑब्जेक्ट को स्पेसिफिक और यूनिक। जैसे कि हमारा मून, तो मून क्या है हमारी यूनिवर्स में अकेली एक मून है, तो फिर वो क्या हो गई स्पेसिफिक हो गई, तो वो हो गई the moon. वैसे ही ताजमहल, तो ये क्या है एक यूनिक है, तो the Taj Mahal. Again the Himalaya, क्योंकि हिमालय जो है वो हमारी बहुत ही स्पेसिफिक माउंटेन रेंज है, तो इसको हम लोग कहेंगे द हिमालय। चलिए तो हम लोग कुछ Worksheet सॉल्व कर लेते हैं जो हमारी है सिर्फ ए और एन पे। पहले हमें क्या है, इसमें हमें फिलअप करना है ए और एन। इसमें हमें हमेशा पहले वाले लेटर को ध्यान में रखना है कि हमारी वो कॉन्सोनेंट है या फिर वॉवेल है। तो फिर बी हमारी क्या है कॉन्सोनेंट, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे a book. Again ant, then it is vowel, then it is an ant. Cat, C is a consonant, तो a cat. Bow, again B, a bow. Apple, an apple. G is a consonant, then it is a girl. E, I, then it is vowel, an I. Kite, K is a consonant, A. Octopus, O is a vowel, then an octopus. Iron, again is a vowel, then an iron. Umbrella, U is vowel, an umbrella. Fish, consonant is F, then it is a fish. Next हमारी Worksheet है English Article पे, जो कि हमारी होगी यूज सेंटेंस के अंदर। इसमें भी हम लोग ए और एन की यूज करेंगे। It is dash elephant, तो यहाँ ई है, ये हमारी वॉवेल है, तो फिर यहाँ पर क्या होगी? An elephant. It is dash pumpkin, P हमारी क्या है? Consonant, then it is a pumpkin. It is dash house, यहाँ पर एच जो है वो हमारी कॉन्सोनेंट है, तो फिर यहाँ पर a house. It is dash olive, O क्या है? वॉवेल, तो फिर होगी an olive. It is dash ice cream, I हमारी क्या है? Vowel, then it is an ice cream. यदि आपने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, और हमारा सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, तो बिल्कुल भी ना डरे सब्सक्राइब करने से कि आपके पैसे लगेंगे, तो फिर आप जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम लोग ऐसे Worksheet सॉल्व करेंगे जिसमें कि हमारी English article A An The की यूज होगी। यहाँ पर हमारी आउल है और आउल हमारी वर्ड स्टार्ट हो रही है वॉवेल से, तो फिर ये हो जाएगी हमारी एन आउल। अगेन रॉकेट, तो रॉकेट क्या है हमारी? आर से स्टार्ट हो रही है, then a rocket. Apron vowel से स्टार्ट है, एन एप्रन। सन, सन क्या है हमारा? स्पेसिफिक है, तो फिर हो गई द सन। पेज, पेज क्या है हमारी? कॉन्सोनेंट से स्टार्ट, तो फिर होगी ये ए पेज। मून, मून हमारी क्या है? स्पेसिफिक है, तो फिर ये हो गई द मून। चेरी, सी से स्टार्ट है और ये हमारी कॉन्सोनेंट है, a cherry. Ganga river, Ganga river क्या है हमारी? स्पेसिफिक है और यूनिक है, तो फिर the Ganga river. Bible, Bible भी हमारा यूनिक है, तो फिर ये हो गई हमारी द बाइबल। कार हमारी स्टार्ट हो रही है कॉन्सोनेंट, तो ये हो गई हमारी ए कार। यदि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो फिर जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। Fill in the blanks with A An The. यहाँ पर हमारी सेंटेंस है और हमें A An The से हमारे उस ब्लैंक को फिल करना है। I bought dash new dress, तो यहाँ पर क्या होगी? A new dress. Today I will buy dash ox and dash cow, तो फिर ये हो जाएगी an ox and a cow.
Dash Taj Mahal is situated in Agra. Taj Mahal क्या है? हमारी यूनिक है, तो ये हो गई the Taj Mahal. Dash horse run fast, a horse run fast. He is dash hour late today. तो फिर हम लोगों ने क्या पढ़ा है कि हमारी जो भी एच हो वो साइलेंट होती है, तो फिर क्या होती है, हमारी एन लग जाती है, तो फिर ये होगी एन। यदि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हेल्पफुल लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। Thank you.